क्या आप जानते हैं कि महिलाओं को होने वाले मासिक धर्म का पुराणों में उल्लेक शामिल है। उन्हें मासिक धर्म क्यूं होता है इस पर एक पौरानिक कथा भी मौजूद है जो इंद्र देव से संबंधित है। भागवत पुरान में वर्नेत एक कथा के अनुसार एक बार ब्रहस पती जो देवताओं के गुरू थे वी इंद्र देव से काफी नाराज हो गए। इसके चलते असुरों ने देवलोक पर आक्रमन कर दिया और इंद्र को अपनी गद्धी छोड़कर भागना पड़ा। असुरों से खुद को बचाते हुए वे सृष्टी के रचनाकार भगवान ब्रह्मा के पास पहुँचे और उनसे मदद मांगने लगे। तब ब्रह्मा जी ने उन्हें बताया कि उन्हें एक ब्रहम ज्यानी की सेवा करनी चाहिए, यदि वो प्रसन हो जाए तभी उन्हें गद्धी वापस प्राप्थ होगी। एक गुरू की हत्या करना गोर पाप था, जिस कारण उन पर ब्रह्मा हत्या का पाप आगाया। ये पाप एक भयानक राक्षस के रूप में इंद्र का पीछा करने लगा। किसी तरह इंद्र ने खुद को एक फूल के अंदर चुपाया और एक लाख साल तक भगवान विश इंद्र के आगरह पर सब राजी तो हो गए लेकिन उन्होंने बदले में इंद्र देव से उन्हें एक वर्दान देने को कहा। पूजा पाठ में इस्तिमाल किया जाता है। पाप धो रही होती हैं, इसलिए उन्हें अपने गुरु तथा भगवान से दूर रहने को कहा जाता है। यही कारण है कि प्राचीन समय से ही मासिक धर्म के दौरान महिलाओं को मंदिर जाने की मना ही थी। यही कारण है। यही कारण है। यही कारण है।